हेलो एब्रिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अश्योंगे जारखन 26001 सिक्षक भरती के बारे में बात करेंगे कि बड़ी ब्रेकिंग न्यूज क्या आई है और सहायक शिक्षक भरती में नया जो नियम अब लगा दिया गया है इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे ताकि आपको पूरी जानकारी और सही समय पे जानकारी मिल सके और सारे चीजों को अगर आप निसकर्स निकालोगे मैं आपको सारे चीज़े दिखाऊंगा भी इस वीडियो में एक निसकर्स सबसे common निकाला जा सकता है कि JTED 2023 का अगर exam conduct करा लिया जाए तो सारे जो मुसीबते हैं सारे मुसीबतों का अंत हो जाएगा मुझे पता है JTED 2016 वाले निचे comment section में आएंगे कि ये मैं 7 साल से 8 साल से इंतजार कर रहा हूँ अच्छी वात है आप इंतजार कर रहे हो आपका हक मिलना चाहिए लेकिन किस बिना पर अगर आपके साथ इंसाफ नहीं हुआ है तो किसी और के साथ गलत करके आपको इंसाफ दे दिया जाए ये तो भी सही नहीं होगा न इसलिए JTED अगर एक नया JTED कराया जाए और कुछ लोग न मैं एक comment पढ़ रहा था कल मुझे बड़ा हंसी आया कि 2028 JTED वाले को भी सामिल करेंगे भरती में 2028 का भी JTED कर वालो मेगा सूची के आधार पर यानि की merit list के according जो है भरती करवाओ तो देखिए इन लोगों के पास कुछ है नहीं टैलेंट नहीं है इसलिए ये ऐसी हरकतें या stunt कर रहे हैं लेकिन जिसके पास टैलेंट है वो properly परिच्छा देने से घवराएगा नहीं पीछे नहीं अटेगा स हम लोगों की मांग है कि हम लोगों को हक मिले हमारा जो हक है हम लोगों ने बेड में बहुत सारे पैसे बरबाद करें हैं जी हां मैंने सही कहा है पैसे बरबाद करें क्योंकि अभी तक हम लोगों को हक ही नहीं मिला ना जेटेट बैठने का हक मिला है अभी तक और सिक चक न रख कर जो है इसको जो है रिवील नहीं किया जा रहा है क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं देखिए मैं आपको दिखाता हूं देखिए वेट यह तो आज की सबसे लेटेस्ट कबर है मैं आपको यहां से देखाता हूं यह देखो यहां पे इन्होंने क्या करा है देखिए इन्होंने जो है 6-10 का आपको यह नोटिफिकेसन दिखेगा यानि कि 6 अक्टूबर को सरकार के द्वारा जो है यहां से देख लो आप जारकंड प्रारंबिक विद्याले प्रसिक्षित सहायक अचार के बारे में जो है नो कर सकते हो फॉर्म को ठीक है अब देखिए इन्होंने यहां पे नोट में क्या लगा दिया है बताईए क्या लिख दिया इन्होंने कि WPS नंबर 449 ऑफ 2023 बहादूर महतों भरसेज स्टेट ऑफ जहारकंड के अंतिम आदेश से बिग्यापन प्रभावित होगा अब मुझे ब अब देखिए और बात जो सामने आये वो भी मैं आपको बता देता हूँ देखिए पांच सेप्टेंबर को न्यूकती के समय निकले बिग्यापन पर लगी हुई थी रोग अब देखिए सरकार ने कहा है कि सिक्षक भरती जो है न्यूकती बहुत जरूरी है लेकिन सरकार को ये नहीं पता है कि जेटेट का जो है आयोजेन कराना जिरूरी है क्यों कि 2016 के बाद से सरकार है कान में तेल डालकर सोई है कि जो परिक्षा हर साल दो बार कंड़क्ट करानी चाहिए थी इनको वो परिक्षा ये पिछले 7-8 साल से एक बार भी कंड़क्ट नहीं करा पा रहे जिमेदार कौन है भोट देते समय इन चीजों का ध्यान आप लोग नहीं रखते हों मैं ना बिजेपी का समर्थकू ना जेमेम का ना कॉंग्रेस का आप बस इतना ही समझ लो कि कौन सी सरकार है आपके हित में कितना निर्ने लेती है और आपका जीवन उसे कितना प्रभावित होता है इसी आधार पे भोट आप जरूर दे पड़े लिखे लोगों का आना जरूरी इसलिए है क्योंकि आपको पता है कि हमारे एक सिक्षा मंतरी थे उनकी मौत हो गए लेकिन उस इनसान ने मरे वे लोगों के बारे में बुरा नहीं बोलते लेकिन वो इनसान इतना थेथ जाएगा या नहीं किया जाएगा इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं कोट के बारे में भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था देखिए आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं मुझे नहीं पता है नीचे कमेंट करके आप लोगों को देख रहे हो देवगर, मदुपूर, जहां से भी देख रहे हो जामताड़ा, गोड़ा, नीचे कमेंट करके वो जरूर लिखेगा, ताकि हम लोग युनाइट हो सके, एक और बात जेटर 2016 वाले अनरगल कमेंट करते हैं बेवज़ा की बे तुकी बातें यह करेगे कि मैं साथ साल से, इनका एक ही रोना शुरू से रहा है, है ना यह हमेशा एक ही रोना रोते हैं कि हम लोग साथ साल से इंतजार कर रहे हैं तो साथ साल से इंतजार कर रहे हैं तुम्हें पि-म बना दें ये क्यों कर रहे हो तुम और एक पारा टीचर ने कमेंट करा था कि आओ डिसकस कर लो तर्ख कर लो मैं तुमसे जादा हो से आ रहा हूं तो देखो भाई पारा टीचर सबसे पहले तो तुम्हारी कोई आउकात नहीं है है ना तुम्हारी कोई आउकात नहीं है मैं बताता हूं मांग रहे हैं, इनको seat भी रिजर्ब चाहिए, इनको आकलन परिक्षा में भी relaxation चाहिए, हर जगह पर ये कुछ ना कुछ कुछ करके आगे बढ़ना चाहते हैं, तिगड़म बाजी करके आगे बढ़ना चाहते हैं, मैं सिधा सिधा काता हूँ, सरकार है ना, इनको अपने सर प प्राय नहीं किया है, इसके बावजूद इनको क्या चाहिए, नियमी सिख्चक भरती आएगी, उसमें भी इनको हाफ आधा ये पारा सिख्चकों के लिए आरक्षित रहेगा, अब बताओ, ये तो गेम का नियमी गलत है ना, कि अगर 100 सिख्चक की भरती होगी, तो उसमें ये जो पचास है, ये पारा टीचर वाले ही रहेंगे, और पचास में जो है, जेटेट और नए बिद्ध्यारती जो भी आएंगे, आएंगे कि नहीं आएंगे, उसमें डाउट है, तो बताओ ये पारा टीचर की क्या प्रॉब्लम है, यहां बताओ, पारा टीचर को ये क्य बहुत कम हुई लोग होंगे जो 40 के कम होंगे लेकिन 40-50 पलस याने कि उनकी सर्विस सरकार कितने दिन तक ले पाईगी ऐसे में आप इन लोगों को क्यों हायर कर रहे हो लॉंग टर्म की सोचो ना नए विद्ध्यार्थियों को मौका दो और इससे पुराने जेटेट पास ज दियालेड करा है लाको रुपए खर्च करे हैं घर बेचा है लोगोंने गहने बेचे हैं खेत बेचा है तब जमीने बेची है तब जाकर डिगरी उन्होंने लिए उनके साथ बुरा जो हो रहा है उसके लिए सरकार जिम्यदार है और ये कुछ बैल बुद्धी वाले लोग करते हैं आफ लोग मेरी बाट से कितने परतिसत एगरी करते हो कितने डिसएगरी करते हो इस बात का रेख्लेक्शन मीरर क्कमें Edwards में देखता है आप लोग जादा से ज्यादा Jadad 2030 के सपोर्ट में बातों को जरूर लिखे ताकि यह जो पाराट टीचर आका आपके उपर टीचर उशालेंगे ताकि इनके उपर जो है सारी फोकस ना जाए हम लोग अपने मांग पे डटे रहें और आगे बढ़ते रहें और उम्मीद कीजिए कि हाई कोट एक उम्मीद की किरण हाई कोट से ही है कि हाई कोट यहाँ पे जेटेट 2023 का जो है कंड़क्शन कंड़क्ट कराने की बात कहते और जल्दी से जल्दी उसे कंड़क्ट करा लिया से चलिए आगे बढ़ते हैं और मिलते हैं किसी और वीडियो में थैंक्यू सो मच